अगर हम यहां से देखते हैं तो यहां से हमार लिए एक पैटन की तरह यहां पर नज़र आएगा यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं एक फिलेग पैटन की तरह यहां पर नज़र आएगा यह मार्केट इस पैटन के अंदर ही यहां पर ट्रेट करता हुआ नज़र आएग भी यहाँ पर बनाई है यह लगबग मॉर्रेंग के टाइम पर 11 वजी की केंडल है दोस्तों यहाँ पर मार्केट ने बनाई थी काफी टाइम से मैं मार्केट को बहुच कर रहा हूँ यहाँ पर इसका प्रॉपर ब्रेकडाउन किया अपर डारेक्शन में जो हमने ट्रेल बहुत जादा नजेर आएगी GBP fits day आज का डेट है 24 December 2021 आज के दिन GBP rau में बहुत जादा इसे करा है लगबग हम का अगर तर फ़िप्टक करेंगे में तो लगबग लगब अगर को सब्सक्रा आज चार्ज है तो अब भी अगर trade को place करेंगे तो लगभग लगभग at 9 dollar में तो दोस्तों हमारी trade यहाँ पे minus में heat place होगी तो अभी अगर हमें यहाँ से risk and reward ratio देखना है तो risk and reward ratio के लिए दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरीके से देखना होगा हमें यहाँ पे अगर हम trade को place करते हैं बाहर डारेशन में इसका level का यहाँ पे reward देना होगा तब दोस्तों यहाँ पे 50% के आसपास reward हमें मिलेगा तो इस तरीके से आज यहाँ पे मैं दोस्तों trade नहीं करने वाला हूँ क्योंकि spread बहुत जादा है और GBPHD में हाला कि 10 पॉइंट या फिर 15 पॉइंट के आसपास ही spread लगता था बट आज 100 पॉइंट यानि 10 फिप्स दस फिप्स तो बहुत होते हैं दोस्तों 10 फिप्स का तो आज अभी हम trade नहीं करेंगे अगर किसी भी currency pair में हमें एक high spread देखने को मिलता है तो उस जगे हमें trade नहीं करना होता है क्योंकि हमारा profit लगबग 50% पिलस हमारा profit तो minus में ही चला जाता है क्योंकि 0.10 load size के साथ हमारी trade को place करते हैं तो लगबग 7-8 dollar minus में हमारी trade प्लेस होगी तो ऐसी जगे आपको trade नहीं करना है ऐसी currency pair में हमें trade नहीं करना है जिसकी spread ज्यादा हो यानि कि जो broker charges भी हमें इसको बोलते हैं कि broker charges जिसमें ज्यादा हो बहां हमें trade नहीं करना है जिसमें कम देखने को मिलें जैसे euro usd में हमें कम देखने को मिलते हैं बट वहां पे हमें क प्रेंस कोई आपोर्चुटिश देखिए यहां से यहां से आप देखिए कर आप कर सकते हैं यहां से अगर आप देखें यह कहीं न कहीं आपको लेप सोलडर और यह दोस्तों हेड हो गया और यहां से ब्रेक आउड भी तो यहां से हम बाइंग की प्लानिंग तो कर सकते हैं, यहां पर दोस्तों अगर हम यूरो यूजडी में बाइंग की प्लानिंग करते हैं, तो यहां पर भी कोई बड़ी समझदारी नहीं होगी, क्योंकि दोस्तों यहां पर देख सकते हैं, यह मार्केट का एक रजिस्टेंस लेवल की तरह यहाँ पर हो सकता है मैं भी यहाँ पर आप देखीगा यह एक रजिस्टेंस की तरह यहाँ पर रियक्ट कर सकता है तो हो सकता है मार्केट इस लेवल को ब्रेकडाउन कर ले ठीक है हो सकता है यह बन हबर के टाइम फ्रेम में 15 मिट के टाइम फ्रेम में अगर हम देखेते हैं तो कुछ इस तरीके का यहां पर देखेगा देखेगा यहां पर मार्केट ने रेड केंडिल भी यहां पर बनाना ट्राइ किया है तो यहां पर दोस्तों अगर आप देखेंगे यूरू यूजडी जैसे ह हमने यहां से एक area को यहांपर ड्रोग किया था यानि यह important resistance level था इस level का market resistance लिया और resistance लेने के बाद देखिए market downfall करना start कर दिया तो यहांपर दोस्तों अगर हम इस breakout को देखने के बाद trade को कई न कई बाद आरिक्षिन में place कर देते तो यहां पर हमारा loss हो सकता था तो इस तरीके से दोस्तों आपको पहले confirmation लेना बहुत ज़रूरी है कहां पर register and support कहां पर बन रहा है इसके बाद आपको trade को place करना जाये तो fans यहां से देख सकते हैं आप happy time हो चुका है यहां पर अगर आप देखेंगे तो दो बज़ कर 25 मिट हो चुके हैं लगबग हम 11 बज़े सोबे मॉर्निंग में 11 बज़े से बेटे हैं बर अभी तक यहां पर कोई भी हमें करना चाहिए तो आज की वीडियो से आपको ठोड़ा कुछ लगने को मिला होगा कि जब हमें सेट अप मिले तभी हमें ट्रेट करना चाहिए अदर भाइस ट्रेट को नहीं करना चाहिए